दोस्तों, आपको याद होगा कि कल हमने रशिया के कुछ स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स के बारे में बात की थी कि वो यूक्रेन से क्या चाहता है कि यूक्रेन कभी नेटो को ज्वाइन ना करे, फिर यूक्रेन में जो सरकार है वो प्रो रशियन सरकार आ जाए या तो न्यूट्रल सरकार आ जाए जो ना तो वेस्ट को सपोर्ट करे ना तो रशिया को सपोर्ट करे। रशिया चाहेगा कि एक प्रो रशियन सरकार आए ऑफ कोर्स। इसके अलावा यूक्रेन को एक बफर जोन के तौर पर रशिया इस्तेमाल करना चाहेगा और इसके अलावा भी कुछ बड़े बड़े स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स हैं। आज भी रशिया का इन्वेजन जो है वो फुल फ्लेज में चल रहा है और आज है 23 मार्च, इज़न्ट it? तो कब ये हमला जो है वो स्टार्ट हुआ? 24 फरवरी से ये स्टार्ट हुआ और लगभग एक महीना होने को है। आज भी रशिया ने जीत का स्वाद जो है वो चखा नहीं है, क्योंकि यूक्रेन के लोगों ने, यूक्रेन की सरकार ने काफ़ी स्ट्रेंथ और रेजिलियंस से रशिया का सामना किया है। मैं हूं Prashant Mavani. I hope you all are doing good. Welcome to editorial and article analysis of Curiously Education. आज 23 मार्च 2022 है। आज हमारे टेबल के ऊपर टोटल 3 टॉपिक्स हैं, तीनों के तीन इंटरेस्टिंग इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं। सबसे पहला टॉपिक तो इंडिया, ये रशिया और यूक्रेन के बारे में है। Then we will talk about India China relations, बहुत ही इंपॉर्टेंट कर्टन रेजर टॉपिक है। And then we will talk about Indian legislative service. President Volodymyr Zelensky को यूएसए ने एक ऑफर दी थी जब ये इन्वेजन होने वाला था उस टाइम पर। यूएसए ने यह कहा कि अगर प्रेसिडेंट वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की चाहे तो यूएसए उनको इवैक्यूएट कर सकता है, यानी कि यूक्रेन से सेफली वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की को निकालकर यूएसए पहुंचा सकता है। ऐसा प्रपोजल यूएसए ने रखा। काफ़ी टेम्पटिंग प्रपोजल होगा I am sure. लेकिन वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की ने क्या कहा? उन्होंने कहा the fight is here, I need ammunition not a ride. Ride in the sense कि मुझे कोई ऐसे ट्रांसपोर्ट की ज़रूरत नहीं है, आप मुझे यहाँ से निकाल देंगे इसकी मुझे बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर युद्ध चल रहा है, मुझे हथियारों की, एम्यूनिशन की ज़रूरत है। ज़ेलेंस्की ने यह भी कह दिया है कि भले ही उसका देश बर्बाद हो जाए, भले ही यूक्रेन जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाए, लेकिन वो हार नहीं मानेंगे। ऐसा वो क्यों कह रहे हैं पता है? क्योंकि आप कभी भी किसी नेगोशिएशन टेबल पर जाते हैं, कोई डील करने के लिए जाते हैं, तो डील में अगर एक पार्टी जो है, दो पार्टीज हैं, तो let's say कि एक पार्टी जो है वो काफ़ी हैवी है, यानी कि उसका हाथ जो है वो थोड़ा अपर साइड है, और पार्टी टू जो है वो थोड़ी वीक है। तो ऐसी सिचुएशन में आपको विन विन सिचुएशन देखने को नहीं मिलेगी या फिर विन विन डील देखने को नहीं मिलेगी। इसमें क्या होगा, जो पार्टी वन कहेगी वो पार्टी दो को मानना पड़ेगा, और ज़ेलेंस्की ऐसा बिल्कुल नहीं चाहते कि यूक्रेन जो है मीन्स रशिया के स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स हैं, लेकिन ऑफ कोर्स यूक्रेन के भी कुछ स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स होंगे और उसमें सबसे नंबर 1 जो होगा लिस्ट में वो ये होगा यूक्रेन की सेफ्टी एंड सिक्योरिटी। इसके साथ किसी भी प्रकार का कॉम्प्रोमाइज़ करना जो है वो आगे चलकर एक बहुत बड़ी गलती हो सकती है। तो यहाँ पर वो जो स्टैंड ले रहे हैं, जो नुकसान हर रोज़ यूक्रेन के अलग अलग शहरों में हो रहा है वो बहुत ही ज़्यादा है। लेकिन ऐसे समय पर अगर वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की या फिर उसकी जगह पर कोई भी प्रेसिडेंट होते हैं और वो प्रेसिडेंट ये कहते हैं कि हाँ हम हार मान लेते हैं और हम आप जो कहेंगे वो करने के लिए तैयार हैं, तो फिर रशिया जो है वो आज नहीं लेकिन फ्यूचर में भी यही स्ट्रेटेजी जो है वो अपनाएगा। तो यहाँ पर मुझे लगता है कि ज़ेलेंस्की साहब ने जो एक स्टैंड लिया है वो काफ़ी अच्छा स्टैंड लिया है। उन्होंने इसी के साथ साथ नेगोशिएशंस के दरवाजे भी खुले रखे हैं। ऐसा नहीं है कि वो ये कह रहे हैं कि हमें डिस्ट्रॉय कर दीजिए, मार दीजिए, हम आपके साथ बातचीत नहीं करेंगे। वो जिद पकड़ कर नहीं बैठे हैं, लेकिन बहुत ही एक मैच्योर आप कह सकते हैं कि स्टेट्समैन की तरह, एक मैच्योर पॉलिटिशियन की तरह वो ये कह रहे हैं कि हम हार नहीं मानेंगे, हम डरेंगे नहीं, लेकिन हाँ अगर आप चाहते हैं तो हम आपके साथ बातचीत करने के लिए तैयार हैं। दूसरी एक चीज़ आपको पता होगा कि यूक्रेन जो है वो खेती बाड़ी में भी बहुत आगे है। हमारे देश में जो सनफ्लावर ऑयल आता है उसका एक बहुत बड़ा चंक हम यूक्रेन से मंगवाते हैं और इसी वजह से सनफ्लावर ऑयल की प्राइस जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। दूसरी चीज़, एक प्रश्न मैंने आपको पूछा था MCQ, आपको अब याद आ जाएगा। मैंने कहा था कि रशिया और यूक्रेन जो हैं उन दोनों को मिला दे तो दुनिया का कितना परसेंट का जो वीट है, गेहूं है, ये सिर्फ ये दो देश मिलकर सप्लाई करते हैं, तो that is 25%। इसमें कुछ 18% जो है वो रशिया प्रोवाइड करता है और लगभग 7% जितना जो है वो यूक्रेन प्रोवाइड करता है। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं कि यूक्रेन जो है वो खेती बाड़ी में बहुत ही एक आगे रहने वाला देश है। काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स जो हैं वो यूक्रेन पैदा करता है और यूक्रेन की पॉपुलेशन इतनी कोई ख़ास ज़्यादा नहीं है। तो इतने सारे गेहूं, सनफ्लावर, इसके अलावा जो अलग अलग ग्रेन्स ये प्रोड्यूस करता है तो वो किसके लिए करता है? वो दुनिया के अलग अलग देशों को ये एक्सपोर्ट करता है। आज सिचुएशन ये है कि खेती बाड़ी और हर जगह पर गोले बरस रहे हैं, राइट। तो यूक्रेन के जो किसान हैं वो अपना एग्रीकल्चर की जो प्रैक्टिस है, अपनी खेती बाड़ी जो है वो नहीं कर पा रहे हैं और इसकी वजह से ग्रेन की सप्लाई जो है इसके ऊपर एक बहुत बड़ी इम्पैक्ट आ सकती है। और वे सारे देश जो थरोली यूक्रेन पर डिपेंडेंट हैं वहाँ पर फेमाइन आ सकता है, वहाँ पर भूखमरी आ सकती है।
और वहाँ पर आप सोचिए, हमारे देश में सनफ्लावर ऑयल की प्राइस जो है उसमें लगभग 400 रुपीज़ का एक उछाल हमें देखने को मिला था। और दूसरे जो गरीब देश हैं उनकी सिचुएशन क्या होगी। तो युद्ध हो रहा है रशिया और यूक्रेन के बीच में, लेकिन इसकी इम्पैक्ट दुनिया के बहुत सारे देशों पर हो रही है। हमारे देश की बात करें तो फ्यूल की प्राइसेस जो है वो काफ़ी बढ़ गई, सनफ्लावर का तो एग्जाम्पल मैंने आपको दिया ही। और यूक्रेन के रेफ्यूजीज जो हैं उनका आंकड़ा भी काफ़ी बढ़ चुका है, 3.5 मिलियन यानी कि 35 लाख लोग जो हैं वो रेफ्यूजी बन चुके हैं। और ये इर्द गिर्द के जो देश हैं, अब आपको एग्जैक्टली याद होगा क्योंकि हमने मैप काफ़ी डिस्कस किया है यूक्रेन का, तो let's say Poland में बहुत सारे लोग जो हैं वो पहुंच गए हैं। तो अब पोलैंड की सरकार जो है उनके पास भी कोई ऑप्शन नहीं है, उनको तो खाना पीना, रहने की फैसिलिटीज़, ये सारी चीज़ें जो है वो यूक्रेन के लोगों को प्रोवाइड करनी पड़ेगी, तो उनको पैसे कौन देगा। तो दूसरे देशों के ऊपर ऐसे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट इम्पैक्ट जो है वो इस युद्ध के हमें देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि आज की दुनिया जो है वो इंटीग्रेटेड है। It's like एक मकड़ी का जो जाला होता है कि आप एक तार को हिलाते हैं तो पूरा जाला जो है वो डिस्को करने लगता है। यही सिचुएशन जो है वो आज दुनिया की हो चुकी है। सबसे डरावनी अगर कोई बात है तो ये है कि व्लादिमीर पुतिन साहब ने एक ऑर्डर दिया है न्यूक्लियर वॉर इवैक्यूएशन ड्रिल का, कि अगर न्यूक्लियर वॉर हो जाता है तो इवैक्यूएशन की ड्रिल कैसे की जाएगी, इसकी एक प्रैक्टिस जो है उसको स्टार्ट करने का ऑर्डर दिया है। और ये एक बहुत ही खतरनाक सिग्नल है। मॉस्को ने यह भी दावा किया है कि उन्होंने एडवांस्ड हाइपरसोनिक मिसाइल, रशिया के पास जो एडवांस्ड हाइपरसोनिक मिसाइल हैं उसकी स्पीड जो है वो स्पीड ऑफ साउंड से बहुत ज़्यादा है। I think Mach 3, Mach 6 या मैक 7 पर ये ट्रैवल करती हैं, तो स्पीड ऑफ साउंड से लगभग 6 टाइम्स 7 टाइम्स ज़्यादा है। और जहाँ तक रशिया का दावा है, दुनिया में ऐसी कोई रडार सिस्टम या फिर डिफेंस सिस्टम नहीं है जो इन एडवांस्ड हाइपरसोनिक मिसाइल्स को डिटेक्ट कर सके। रोकने की बात तो अलग है, डिटेक्ट भी नहीं होती है। और मॉस्को ने क्या कहा है कि उन्होंने यूक्रेन पर यह हाइपरसोनिक मिसाइल का इस्तेमाल जो है वो ऑलरेडी कर लिया है। खबर यह भी आ रही है कि व्लादिमीर पुतिन ने अपने कुछ फैमिली मेंबर्स को एक हाई टेक अंडरग्राउंड बंकर है जो साइबेरिया में है वहां पर छुपा दिया है। तो क्या ये इस बात का इशारा है कि व्लादिमीर पुतिन जो है वो न्यूक्लियर वेपन्स को भी इस्तेमाल करने के लिए तैयार हैं? अब यहाँ पर कुछ भी हो सकता है, क्योंकि स्टार्टिंग में जब खबरें आ रही थी कि यूक्रेन की जो बॉर्डर है, यूक्रेन और रशिया की बॉर्डर पर जब 24 फरवरी से पहले की खबरों को अगर आप पढ़ेंगे तो you will find कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा ट्रूप्स को भेजा गया, पाइल अप हुए ट्रूप्स यहाँ पर। तो उस टाइम पर यह लग रहा था कि ये तो सिर्फ डराने के लिए है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। हुआ क्या कि जेन्युइनली रशिया ने इन्वेजन कर दिया। अब न्यूक्लियर वेपन्स की बात आ रही है, एन वर्ड का इस्तेमाल हो रहा है, तो यहाँ पर हमें बहुत ही अलर्ट रहना पड़ेगा। दुनिया की बात हो रही है, you never know, Russia इनका अगर इस्तेमाल कर दे तो फिर तबाही ही तबाही होगी और वर्ल्ड वॉर 3 जो है वो भी स्टार्ट हो सकता है। हम इसको अफोर्ड नहीं कर सकते एज ह्यूमन बींग्स। इकोनॉमिकली बात नहीं हो रही, इकोनॉमिकली भी है, लेकिन as human beings world war 3 जो है वो हम अफोर्ड नहीं कर सकते, बिल्कुल नहीं कर सकते। लेकिन सिचुएशन कब हाथों से चली जाए और कब न्यूक्लियर वेपन इस्तेमाल करने की बारी आ जाए तो ये सोचकर भी डर लगता है in terms of humanity again. तो let's wait and watch, let's hope and let's pray कि ऐसी सिचुएशन ना हो, और let's hope कि व्लादिमीर पुतिन और वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की जो हैं ये दोनों टेबल पर बैठ जाएं, आमने सामने बैठ जाएं और ये जो इश्यू चल रहा है इसका जल्द से जल्द एक अंत आए, यही हम प्रार्थना और दुआ कर सकते हैं। Moving on to next topic, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ऐसे टॉपिक्स को, ऐसे आर्टिकल्स को क्या कहते हैं पता है? इसको कहते हैं curtain raiser. What is curtain raiser? Curtain raiser का मतलब ये होता है कि कोई चीज़ जो होने वाली है उससे पहले आप उसके साथ जुड़े हुए कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट्स को डिस्कस कर लें। एक प्रकार से आप कह सकते हैं एक विषय पर आप पर्दा हटा रहे हैं, कर्टेन यानी कि पर्दा, तो पर्दा हटाने की बात है यहाँ पर। और बात हो रही है इंडिया और चाइना के बारे में। अब एक खबर है, वेंग यी जो चाइना के फॉरेन मिनिस्टर हैं वो आने वाले कुछ ही समय में भारत की यात्रा पर आने वाले हैं। और इस आर्टिकल को लिखा है गौतम बम्बावले साहब ने। ये चाइना में भारत के राजदूत रह चुके हैं और चाइना अपने फॉरेन मिनिस्टर को भारत क्यों भेज रहा है? एक प्रकार का संधि प्रस्ताव। एक प्रकार से चाइना जो है वो ये चाहता है कि भारत और चाइना के बीच में जो रिलेशनशिप है उसका स्पेक्ट्रम बहुत बड़ा है। स्पेक्ट्रम यानी कि इनकी ब्रांचेस बहुत ज़्यादा हैं, जैसे कि trade and investment, defence, education, people to people contact, फिर ग्लोबल इश्यूज हैं, रीजनल इश्यूज हैं, इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो let's say Covid भी है, राइट? तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें आप ऐड कर सकते हो। This is called spectrum. Diplomacy की लैंग्वेज में इसको कहते हैं कि एक दो देशों के बीच में जो रिलेशनशिप है वो सिर्फ ऐसा नहीं है कि दो देशों के बीच में सिर्फ व्यापार ही होता है। लाइक इंडिया और नेपाल की बात करें तो ऐसा नहीं है कि हमारे दोनों देशों के बीच में सिर्फ एक चीज़ है कि हम वहाँ से यहाँ से वहाँ और वहाँ से यहाँ जो है विदाउट वीज़ा ट्रैवल कर सकते हैं। नहीं, दोनों देशों के बीच में ट्रेड भी होता है, दोनों देशों के बीच में मिलिट्री एक्सरसाइज भी होती है, डिफेंस रिलेशन काफ़ी अच्छे हैं, पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट काफ़ी अच्छा है, जिसको कई बार रोटी बेटी का रिलेशन कहते हैं। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती है। Same thing goes with USA, UK या फिर श्रीलंका, किसी भी देश के साथ आप देखेंगे तो भारत के रिलेशनशिप जो है वो स्ट्रेट जैकेट में नहीं होते हैं, वो उसका स्पेक्ट्रम काफ़ी वाइड होता है। अब चाइना, ब्रिक्स जो ग्रुप है, Brazil, Russia, India, China, South Africa, इस ग्रुप का 2022 का चेयर है। ये चेयर जो है वो चेंज होते रहती है, कई बार रशिया होता है, कई बार इंडिया होता है, तो टर्न बाय टर्न हर कोई देश जो है वो हेड होता है, प्रेसिडेंट होता है। तो इस बार चाइना है और चाइना चाहता है कि एक फिजिकल समिट हो। फिजिकल समिट में चाइना ये चाहता है कि चाइना में जो मीटिंग होगी ब्रिक्स की समिट होगी, समिट में टॉप लीडर्स जाते हैं। मीटिंग और समिट में भी एक डिफरेंस है। समिट यानी कि आपके देश के सबसे ताकतवर नेता, हमारे देश के कौन है? प्राइम मिनिस्टर। चाइना के प्रेसिडेंट है, साउथ अफ्रीका के जो प्रेसिडेंट है, then we have Russia, तो रशिया के व्लादिमीर पुतिन प्रेसिडेंट है, अगेन ब्राजील के भी प्रेसिडेंट है। तो ये सारे देशों के जो टॉप लीडर्स हैं वो इस मीटिंग में फिजिकली प्रेजेंट हो, वर्चुअली नहीं, फिजिकली प्रेजेंट हो, ये चाहता है चाइना, ताकि दुनिया को दिखा सके कि सारी चीज़ें जो हैं वो यहाँ पर सही चल रही है। समर ऑफ 2020 से जब से गलवान वैली में इश्यू हुआ है, राइट, गलवान वैली में जैसे एक घुसपैठियों ने हमारे देश में घुसने की कोशिश की और हमारी आर्मी ने हमारे देश की रक्षा करने की कोशिश की, उसमें हमारे कुछ 20 जितने जवान जो हैं वो बैटल कैजुअल्टी हो गए। और आंकड़ा ये कहता है कि चाइना के 50 जितने जवान जो हैं वो बैटल कैजुअल्टी हो गए, लेकिन चाइना इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन इंट्रूजन तो हमने नहीं किया था, वो लोग हमारे एरिया में घुस गए थे, तो हम तो क्या करेंगे, हम तो रोकने की ही कोशिश करेंगे और वही हमने किया। तो सिंस the summer of 2020 दोनों देशों के बीच में कोई ख़ास मीटिंग्स नहीं हुई है। सबसे ज़्यादा जो मीटिंग्स हुई वो हुई आर्मी कमांडर्स के बीच में। फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग हुई थी, लेकिन हमारे देश में या फिर चाइना में नहीं, थर्ड कंट्रीज में हुई है। और कुछ ऐसी समिट्स थी जिसमें प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब ने वर्चुअली पार्ट लिया, because Covid भी चल रहा था, अब जहां पर शी जिनपिंग भी प्रेजेंट थे, तो ऐसी वर्चुअल समिट हमने अटेंड की है, फिजिकल मीटिंग्स जो है वो हमने अटेंड नहीं की है। तो पिछले 2 सालों से आप कह सकते हैं कि ना के बराबर एक्सचेंज जो है वो भारत और चाइना के बीच में हुआ है। अब भारत की पोजीशन क्या है, बहुत ही क्रिस्टल क्लियर है। भारत ने क्लियरली बता दिया है कि अगर बॉर्डर एरिया पर ट्रैंक्विलिटी नहीं है, पीस नहीं है, अगर वहां पर शांति का वातावरण नहीं है, तो दूसरे जो स्पेक्ट्रम या फिर दूसरी जो ब्रांचेस हैं रिलेशनशिप की, उसके ऊपर भी इसकी नेगेटिव इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगी। यही चीज़ हमने पाकिस्तान के साथ भी की है। पाकिस्तान को हम बार बार कहते थे कि टॉक और टेररिज्म, ये दो ऑप्शंस हैं। या तो आप बातचीत करना पसंद कीजिए तो टेररिज्म बंद कर दीजिए, और अगर टेररिज्म आप पसंद करते हैं तो हम आपके साथ बातचीत नहीं करेंगे। तो पाकिस्तान ने अपनी जो कोर कॉम्पिटेंसी है उसको जारी रखा, टेररिज्म को ही सपोर्ट किया, तो फिर भारत ने पाकिस्तान के साथ बातचीत करना ही बंद कर दिया है। Same thing goes with China as well, कि अगर आप बॉर्डर पर हमारे जवानों को अटैक करते रहेंगे, हमारे जवानों को मारते रहेंगे, हमारा एरिया जो है उसको हड़पने की कोशिश करते रहेंगे, तो फिर हम आपके साथ बातचीत नहीं करेंगे। हम ओवरऑल रिलेशनशिप जो है उसके ऊपर भी फोकस हटा देंगे और हम आपके साथ ट्रेड और सारी चीज़ें जो हैं वो धीरे धीरे करके कम कर देंगे। The loss of life at Galwan on the night of 15th June 2020, the first time this has happened in almost 3 decades, exemplifies the seriousness of the situation on our northern borders. एक इंटरेस्टिंग बात यह है, भारत की संस्कृति 5000 साल पुरानी है। Same thing goes with China as well. Chinese civilization भी काफ़ी एंशिएंट सिविलाइजेशन है। दोनों देश एक दूसरे के साथ, या फिर दोनों सिविलाइजेशंस, संस्कृति जो है, दोनों एक दूसरे के साथ लगभग 5000 सालों से बॉर्डर शेयर करती आई है। अनफॉर्चुनेटली इन 5000 सालों में एक युद्ध हो गया। इतने सालों तक, 5000 सालों तक कुछ नहीं हुआ, लेकिन एक युद्ध हो गया दोनों देशों के बीच में, और तब से रिलेशनशिप जो है वो काफ़ी ख़राब हो गया। खास करके 1950 के बाद दोनों देशों के रिलेशनशिप जो हैं उसमें आपको बहुत सारे अप डाउन्स देखने को मिलते हैं। और 3 दशकों के बाद 2020 में क्या हुआ, यहाँ पर हमें खून देखने को मिला, और ये अपने आप में दिखाता है कि सिचुएशन जो है नॉर्दर्न बॉर्डर्स में ये काफ़ी सीरियस है, इसको हम लाइटली बिल्कुल नहीं ले सकते। China, on the other hand, has arguing that the border situation should be kept separate from the rest of the relationship, particularly trade, commerce, visits and exchanges. China यह कहता है कि बॉर्डर पर भले ही इश्यू चल रहे हो, कोई बात नहीं है, दूसरी सारी चीज़ों को तो हम कंटिन्यू करें, ट्रेड को कंटिन्यू करें, कॉमर्स को कंटिन्यू करें, विजिट्स और एक्सचेंजेस को कंटिन्यू करें। अब भारत ने इस चीज़ को ट्राई कर लिया था एक लंबे समय से, जब से अक्साई चीन वाला एरिया जो है वो चाइना के कंट्रोल में है। फिर पाकिस्तान जो है वो बहुत ही दानवीर देश है। एक तो हमारा पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर वाला जो पोर्शन है वो उनके कब्जे में है, उनका नहीं है लेकिन अभी उनका कब्जा है वहाँ पर। तो एक छोटा सा टुकड़ा जो है वो उन्होंने चाइना को गिफ्ट कर दिया, जैसे उनका खुद का क्यों ना हो। तो उस जो गिफ्ट किया गया है, जो टुकड़ा, ज़मीन का टुकड़ा, तो उसको वापस लेने में भी हमें लोहे के चने चबाने पड़ेंगे। Same thing goes with Aksai Chin, तो उसको भी एक दिन, आज नहीं तो कल, जब भी वक्त आएगा, वो हमारी ज़मीन है तो हम वापस तो लेंगे ही। ऐसा थोड़ी हम ज़मीन के टुकड़े जो हैं वो अलग अलग देश हड़प लेंगे और हम चुपचाप बैठेंगे।
तो ये इश्यूज ऑलरेडी थे और ऊपर से उन्होंने अपना जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है वो कहाँ से निकाला? वो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में से निकाला। और भारत ने उस टाइम पर भी कहा था कि देखिए ये प्रॉब्लम है, आप ऐसा मत कीजिए, ये पोर्शन जो है वो हमारा है, पाकिस्तान ने इलीगली इस चीज़ को हमसे हड़प लिया है, आज नहीं तो कल ये पोर्शन हमारे पास आ जाएगा, ये ज़मीन का टुकड़ा जो है वो हमारे पास आ जाएगा, तो आप अपना BRI जो है वो यहाँ से मत निकालिए। उस टाइम पर पता है चाइना ने क्या कहा? चाइना ने कहा कि अभी तो ये पाकिस्तान के पास है ना, हम उनके साथ नेगोशिएशन कर रहे हैं, जब आपके पास होगा तब हम आपके साथ बातचीत करके इसका सॉल्यूशन ढूंढने की कोशिश कीजिएगा। तो बेसिकली ये कि आपको जो कहना है कीजिए, हम तो जो करना है वो करेंगे। तो ऐसा हम कितने समय तक चलने देंगे? उस टाइम पर हम ट्रेड और कॉमर्स और ये सारी चीज़ें चला रहे थे ये सोचकर कि ये सारी चीज़ें जो हैं वो फ्लरिश होगी, इसमें एक्सपांशन आएगा बिजनेस और ये सारी चीज़ों में, इन्वेस्टमेंट में, तो फिर दोनों देशों की थोड़ी बहुत मजबूरी हो जाएगी और फिर ये बॉर्डर वाला इश्यू भी हम बातचीत के माध्यम से सॉल्व कर लेंगे। लेकिन चाइना का तो इरादा ही गलत है यहाँ पर। अब चाइना जो है वो ये ट्रेड और इन सारी चीज़ों के बारे में मीठी मीठी बातें क्यों कर रहा है? क्योंकि चाइना जानता है कि भारत के साथ जो व्यापार चाइना करता है तो उसमें चाइना का 60 बिलियन डॉलर का ट्रेड सरप्लस है। ट्रेड सरप्लस का मतलब ये होता है कि भारत जो चाइना को चीज़ें बेचता है और चाइना से जो चीज़ें भारत खरीदता है तो उसमें चाइना हमें ज़्यादा चीज़ें बेचता है, इतनी ज़्यादा चीज़ें बेचता है कि चाइना अगर let's say for example के तौर पर हम अगर उनको 10 बिलियन डॉलर की आइटम्स बेचते हैं तो वो हमें 70 बिलियन डॉलर की आइटम बेचता है। तो 60 बिलियन डॉलर की ज़्यादा आइटम जो है वो चाइना भारत को बेचता है। तो ये रीज़न है कि वो चाहता है कि ट्रेड और सारी चीज़ें जो हैं वो चलती रहें, उनको कॉमर्शियल इंटरेस्ट जो हैं उनके ऊपर नुकसान ना पहुंचे, ये चीज़ चाहता है चाइना। इंडिया ऐसा बिल्कुल नहीं होने देगा और मुझे लगता है कि हमें ऐसा होने भी नहीं देना चाहिए। हमें क्लियरली इनको बता देना चाहिए कि हमारी पोजीशन जो है वो यही है कि जब तक अप्रैल 2020 से पहले की जो सिचुएशन थी बॉर्डर एरिया पर, ये जब तक रिस्टोर नहीं हो जाती, जहां तक आप घुस गए, पहले आप यहां तक थे, इस लाइन के इस साइड थे, अब आप यहां तक पहुंच गए, नई लाइन क्रिएट कर ली है, तो ये वाला पोर्शन जब तक आप खाली नहीं करेंगे और वापस नहीं चले जाएंगे तब तक ट्रेड जो है वो या फिर दूसरे जो एस्पेक्ट है रिलेशनशिप के वो इम्प्रूव नहीं होंगे। और अच्छा हुआ कि हमारे फॉरेन सेक्रेटरी हर्षवर्धन श्रृंगला साहब ने इस चीज़ को रिपीट कर दिया है और हमें जब ये चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्टर यहाँ पर आएंगे तो हमें क्लियरली उनको ये मैसेज दे देना है कि ऐसा बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है। हमें चाइना को वहाँ पर हिट करना चाहिए जहाँ पर उनको सबसे ज़्यादा पेन हो, that is their pocket, commerce.
बहुत सारी चाइनीज़ कंपनीज को हमें डिस्क्वालीफाई करने की ज़रूरत है ताकि भारत की जो तरक्की हो रही है उसमें चाइना का बेनिफिट ना हो। और ख़ास करके इंफ्रास्ट्रक्चर के बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स जो चाइनीज़ कंपनी यहाँ पर चलाती हैं, सबसे पहले हमें वहाँ से स्टार्ट करना चाहिए। इसकी डायरेक्ट इम्पैक्ट जो है वो चाइनीज़ गवर्नमेंट पर होगी। इसी के साथ हमारी बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो चाइना के ऊपर आज भी डिपेंडेंट है। अगर आप फाइनेंशियल न्यूज़ analysis को फॉलो करते हैं तो अभी मैंने बताया था कि कैसे चाइना में जो, और beg your pardon, financial news analysis में नहीं, मैंने अलग से एक वीडियो बनाया है जो चैनल पर अवेलेबल है, अगर आप चाहें तो उसको देख सकते हैं। चाइना में जो लॉकडाउन चल रहा है तो इसकी इम्पैक्ट भारत पर क्या होगी, इसके बारे में मैंने एक स्पेशल वीडियो बनाया है। तो उसमें मैंने डिस्कस किया है कि कैसे आज भी कितने सारे प्रोडक्ट्स जो हैं वो हम चाइना से मंगवाते हैं। तो ये जो हमारा डिपेंडेंस है, जो हमारी निर्भरता है चाइना पर, इसको हमें ख़त्म करना होगा। अगर हम ऐसा करेंगे तो चाइना को बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है और चाइना की सरकार जो है वो फिर ये अपना जो भी एंडेवर है उनका, जो भी वो उनकी महत्वाकांक्षा है वो बंद कर देगी अगर उनको पता चलेगा कि उनकी इंडस्ट्रीज़, उनकी फैक्ट्रीज़, उनके ट्रेड पर इसकी इम्पैक्ट आ रही है। तो फार्मास्यूटिकल की सिचुएशन देख लीजिए, आज भी 70% जितना API यानी कि एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट, अब ये क्या होता है API? API दवा का एक दवाई जो होती है उसका वो इंग्रेडिएंट है जो चीज़ें असरकारक होती है कि एक दवाई को लेने के बाद हमारे शरीर पर इसकी जो इम्पैक्ट आती है, जो असर होती है, ये एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट से होती है। इसके बिना आप दवाई नहीं बना सकते। तो एक वक्त था 2000 तक, 1990s तक हमारे देश में बहुत सारी API की कंपनीज थी, लेकिन फिर हमने ये सोचा कि API बनाना जो है वो उतना ज़रूरी नहीं है। उस टाइम पर सरकार की ये पॉलिसीज थी और पिछले लगभग 2 दशकों से हमारा डिपेंडेंस काफ़ी ज़्यादा हो चुका है। 70% जितनी API जो है वो हम चाइना से मंगवाते हैं। तो अब वक्त आ चुका है कि हम हमारे देश में ही API को प्रोड्यूस करें और चाइना से अपना डिपेंडेंस जो है वो धीरे धीरे करके कम कर दे। तो इंफ्रास्ट्रक्चर, फार्मास्यूटिकल, दूसरे इंडस्ट्रियल सेक्टर्स में भी यही होना चाहिए। और जो पुराने कुछ यूनिट्स हैं API के, उसको फिर से रिवाइव करने की ज़रूरत है और नए कुछ यूनिट्स को एस्टैब्लिश करने की ज़रूरत है। बहुत सारी प्राइवेट कंपनीज, दूसरे हमारे रेसिडेंट्स जो हैं वो इस मैसेज को नहीं समझ पा रहे हैं जो बीजिंग हमें देना चाहता है। आज भी इतना ज़्यादा हम चीज़ों को इंपोर्ट करते हैं, 60 बिलियन 50 बिलियन डॉलर जितना ट्रेड सरप्लस है चाइना का। तो उनका मैसेज क्या है पता है? मैसेज ये है कि हम आपके साथ कुछ भी कर सकते हैं, हमें जो पसंद आएगा वो आपके साथ करेंगे, आप हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। एक टपोरी लैंग्वेज में चाइना हमारे साथ बिहेवियर कर रहा है, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हम उनके ऊपर डिपेंडेंट हैं। तो ये डिपेंडेंसी अगर हम कम कर देंगे ना, तो चाइना जो है उसके ऊपर बहुत सारा प्रेशर क्रिएट होगा। I hope ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कर्टन रेजर टॉपिक जो है वो आपको क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा। अब जब फॉरेन मिनिस्टर चाइना के हमारे देश में आएंगे उस टाइम पर जो भी चीज़ें होगी उसके ऊपर जब भी आपको न्यूज़ आइटम भी पढ़ेंगे, अगर आप खुद पढ़ेंगे तो आपको बहुत क्लैरिटी आ जाएगी, ट्रस्ट मी, आप ट्राई कीजिएगा इसको। Okay, and this is again one example के तैयारी जो है वो ऐसे की जाती है, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों के चक्कर में पड़ने से नहीं, क्लैरिटी जब आपकी आ जाएगी। अब ये टॉपिक मुझे लगता है अगर आपको क्लियरली समझ में आ गया तो आज नहीं 2 सालों के बाद भी अगर आपको इस टॉपिक के बारे में पूछा जाएगा तो आप इसका जवाब दे पाएंगे। यहाँ पर नोट्स बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ना तो कोई चीज़ें याद रखने की ज़रूरत, बस एक बार आपने किसी चीज़ को समझ लिया, that's it, वो चीज़ हमेशा आपकी हो गई। Okay, moving on, Indian legislative service, थोड़ा मैं क्विकली इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ। हाल ही में ऐसा हुआ कि 1 सितंबर 2021 को हमारे जो वेंकैया नायडू साहब हैं, जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं, और वाइस प्रेसिडेंट जो होते हैं वो राज्यसभा के चेयरमैन होते हैं, इज़न्ट it? तो उन्होंने डॉक्टर PPK Ramacharyulu साहब को अपॉइंट किया as a secretary general of upper house, यानी कि राज्यसभा के सेक्रेटरी जनरल के तौर पर उनको अपॉइंट किया। अपने आप में ये एक बहुत ही नया मूव था, क्योंकि पहली बार किसी सेक्रेटरिएट स्टाफ को सेक्रेटरी जनरल बनाया गया अपर हाउस का। अब आप सोच रहे होंगे कि ये सेक्रेटरिएट स्टाफ और ये सारी चीज़ें क्या है। Don't worry, पहले मैं कुछ आपको फैक्ट्स बता दूं, उसके बाद हम देखेंगे कि ये क्या होता है, ठीक है। अब उनको अपॉइंट किया गया और ये एक बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि अभी तक क्या था, अभी तक ऐसा था कि जो रिटायर्ड सिविल सर्वेंट हैं उनको ही यहाँ पर सेक्रेटरी जनरल बनाया जाता है राज्यसभा का। एक लंबे समय से ये प्रथा आ रही है और अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर भी ऐसा हुआ कि 3 महीनों के अंदर ही पीसी मोदी जो एक फॉर्मर ब्यूरोक्रेट है उनको सेक्रेटरी जनरल बनाया गया और जो ये जो रामाचार्युलू साहब हैं उनको हटाकर पीसी मोदी को अपॉइंट किया गया। अब जब से पार्लियामेंट की शुरुआत हुई है 1952 से अगर आप देखें तो 11 सेक्रेटरी जनरल्स जो हैं इन्होंने राज्यसभा को सर्व किया है और इनमें से बाकी के सारे जो हैं वो आप देखेंगे then you will find कि वो सिविल सर्विस या फिर कोई दूसरी सर्विस में बेसिकली ब्यूरोक्रेट को ही यहाँ पर इस पोजीशन पर, सेक्रेटरिएट जनरल की पोजीशन पर, सेक्रेटरी जनरल की पोजीशन पर बिठाया जाता है। SN Mukherjee साहब जो हैं उनके पास काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था, राइट। वो लेजिस्लेटिव असेंबली डिपार्टमेंट के सेक्रेटरी रह चुके हैं और फिर SN Mukherjee साहब जो थे वो फिर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के सेक्रेटरिएट थे, जॉइंट सेक्रेटरी के तौर पर उन्होंने काम किया, तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था। फिर जो 58 में SS Bhalerao साहब आए तो बेग पार्डन, वो थर्ड सेक्रेटरी जनरल थे। 1976 में वो आए SS Bhalerao साहब, और उन्होंने डेप्यूटी सेक्रेटरी के तौर पर 1958 में राज्यसभा को ज्वाइन किया था। और इसके अलावा भी उन्होंने काफ़ी अलग अलग हैदराबाद लेजिस्लेटिव असेंबली, फिर महाराष्ट्र लेजिस्लेटिव असेंबली के सेक्रेटरी के तौर पर काम किया, तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था। तो बहुत सारे ऐसे नाम आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन बहुत कम ऐसे लोग हैं जिनके पास एक थरो एक्सपीरियंस हो। अब आर्टिकल 98 जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, वो क्या कहता है? वो कहता है कि जो हमारे दोनों हाउस है ना, upper house and lower house, Rajya Sabha और लोकसभा, तो इनकी अलग से सेपरेट सेक्रेटरिएट हो। जैसे एक मंत्रालय है, right, let's say home ministry. मैं इसका एग्जांपल देकर आपको समझाना चाहता हूं कि ये सेक्रेटरिएट की इंपॉर्टेंस क्या है। होम मिनिस्ट्री जो है उसके सबसे टॉप बॉस कौन है? ऑफ कोर्स अमित शाह हैं, क्योंकि वो होम मिनिस्टर हैं, राइट। क्या अमित शाह सारा काम अकेले करते हैं? The answer is no. उनको सपोर्ट करने के लिए गवर्नमेंट का स्टाफ होता है ना, जो होम सेक्रेटरी हैं वो होते हैं, और उनके नीचे पूरी एक टीम होती है। तो वैसे ही राज्यसभा और लोकसभा जो हैं उनको चलाने के लिए वहाँ पर सिर्फ एमपीज और एमएलएज जाकर बैठ जाएंगे। लेजिस्लेटिव असेंबलीज की मैं बात कर रहा हूँ, चाहे वो स्टेट लेवल की हो या फिर नेशनल लेवल की, तो वहाँ पर सिर्फ एमपीज और एमएलएज उसको नहीं चला सकते। उस पूरे ऑपरेशन को चलाने के लिए बैकडोर में कितने सारे लोगों की रिक्वायरमेंट है, कितने सारे गवर्नमेंट ऑफिशियल्स की रिक्वायरमेंट। पार्टीज आती जाती रहेगी, एमपीज एमएलएज आते जाते रहेंगे, लेकिन जो गवर्नमेंट का स्टाफ है वो तो आपको चाहिए। तो सेक्रेटरिएट जो है वो ये काम करता है, और इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट ये है, आर्टिकल 98 भी कहता है कि सेक्रेटरिएट्स जो हैं ये एग्जीक्यूटिव गवर्नमेंट से इंडिपेंडेंट होने चाहिए। फिर सरकार अगर इनको बिठा देगी, अपने अपने चुनिंदा लोगों को बिठा देगी, तो फिर पार्लियामेंट का क्या काम रहेगा? पार्लियामेंट का मेन काम तो यही है ना कि जो एग्जीक्यूटिव्स हैं वो अकाउंटेबल हों, कि प्राइम मिनिस्टर हैं, जो दूसरे मिनिस्टर्स हैं, तो वो कुछ भी डिसीजन लेते हैं तो उनको पार्लियामेंट में उस चीज़ को एक्सप्लेन करना पड़ता है, right. It's like balance of power जो कहते हैं कि एग्जीक्यूटिव हैं, लेजिस्लेटिव हैं और जुडिशियरी है। तो एग्जीक्यूटिव्स अगर कोई भी डिसीजन लेते हैं तो उनको लेजिस्लेचर यानी कि पार्लियामेंट में एक्सप्लेन करना पड़ता है कि हम ये बिल लेकर आ रहे हैं, क्यों लेकर आ रहे हैं, फिर ओपोजिशन इसका विरोध करेगा वगैरह वगैरह, और अगर इसमें कुछ गलत है तो जुडिशरी उसको रिव्यू कर सकती हैं, और जुडिशरी की अपॉइंटमेंट और उन सारी चीज़ों में एग्जीक्यूटिव्स का या फिर गवर्नमेंट का हाथ रहता है। तो जो चेक एंड बैलेंस जिसको कहते हैं, balance of power and check and balance, तो ये इस प्रकार से मेंटेन होता है। I hope so far things are clear to you. तो अब हमें ये जो ज़्यादातर ब्यूरोक्रेट्स को ही यहाँ पर बिठाया जाता है। तो इससे प्रॉब्लम ये होता है कि ब्यूरोक्रेट जो हैं, जिन्होंने काम किया है, मैं I am not saying कि ब्यूरोक्रेट जो हैं वो सभी ब्यूरोक्रेट्स जो हैं वो किसी एक पर्टिकुलर सरकार की तरफ झुकाव रखते हैं, लेकिन ये बात भी सही है कि जो थोड़ा बहुत झुकाव रखते हैं तो उनको ही टॉप पोजीशन पर मिलती है। ये डार्क रियलिटी है और ये सिर्फ मैं नहीं कह रहा हूँ, आप जो रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स हैं उनकी किताब पढ़ लीजिए, go through Bullet for Bullet, Julio Ribeiro साहब की किताब है, जो जिनको सुपर कॉप कहा जाता है, एक बहुत ही आउटस्टैंडिंग पुलिस ऑफिसर रह चुके हैं, आईपीएस ऑफिसर रह चुके हैं। तो उनके आर्टिकल्स या फिर किताब को पढ़ेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें ब्यूरोक्रेसी के बारे में पता चल जाएगी। ओके, इसके अलावा भी बहुत सारी बुक्स हैं, लेकिन I am just giving you one example as a reference. तो अगर हमारे देश में अलग से सेपरेट सेक्रेटरिएट हैं जो इंडिपेंडेंटली काम करता है, तो हमारी पार्लियामेंट जो है वो और ज़्यादा अच्छी तरीके से फंक्शन कर पाएगी। और सेक्रेटरी जनरल की पोजीशन जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पोजीशन है। इसमें बहुत सारे प्रिविलेजेस भी मिलते हैं, आप उनको अरेस्ट नहीं कर सकते, उनको क्रिमिनल प्रोसीडिंग से इम्यूनिटी मिलती है, इसके अलावा भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट क्या है कि उनके पास आउटस्टैंडिंग नॉलेज होनी चाहिए, उनके पास पार्लियामेंट्री प्रोसीजर्स, प्रैक्टिसेस और प्रेसिडेंट्स की एक्सपर्टीज होनी चाहिए। अब सिविल सर्वेंट्स जो हैं उनके पास ये एक्सपर्टीज नहीं होती है, वो जनरलिस्ट है, isn't it? वो चीज़ों को, सारी चीज़ों को इन डेप्थ नहीं जानते, वो सारी चीज़ों के बारे में कुछ कुछ चीज़ें जानते हैं। तो यहाँ पर आपको एक्सपर्ट की रिक्वायरमेंट है और बिठाया किसको जाता है, एक जनरलिस्ट को। तो this is one of the reason कि हमारी पार्लियामेंट जो है वो प्रॉपरली काम नहीं कर पाती है। और जो रिटायर्ड सिविल सर्वेंट्स होते हैं तो उनके भी खुद के बैगेजेस होते हैं, उनका काम करने का तरीका, ये सारी चीज़ें जो हैं वो फिर इम्पैक्ट करती हैं। तो it is better कि सेपरेशन ऑफ पावर को ध्यान में रखते हुए हम अलग से एक नई सेवा को तैयार करें। हमारे देश में कितनी सारी आप देखिए ये बॉडीज़ हैं, राइट, लॉ मेकिंग बॉडीज़ है, thousands of legislative bodies are there in our country, block panchayat, panchayat, zila parishad, municipal corporation, state legislatures, union parliament. तो ये अलग अलग बॉडीज़ के लिए हमारे पास अलग से कोई सेवा नहीं है। अगर ऐसी सेवा क्रिएट की जाती है, अगर अलग से एक सर्विस क्रिएट की जाती है जिसको इंडियन लेजिस्लेटिव सर्विस आप कह सकते हैं, जिसमें पहले से ही उसकी एग्जामिनेशन भी इसी चीज़ के साथ जुड़ी होगी कि कैसे ऐसे लेजिस्लेटिव बॉडीज़ जो हैं वो काम करेगी, और क्वालिफाइड और वेल ट्रेन्ड स्टाफ जो हैं उसमें उनको यहाँ पर प्लेस किया जाए, एक स्पेशलाइज्ड सर्विस अगर क्रिएट की जाए, राइट, तो ये फंक्शनिंग जो है पार्लियामेंट का, when I say parliament I am talking about top से लेकर बॉटम, पंचायत से लेकर राज्यसभा लोकसभा की बात हो रही है। पूरी चेन है, ये पूरी चेन जो है इसका ओवरऑल परफॉर्मेंस जो है वो इंक्रीज हो सकता है और इसकी इनिशिएशन जो है वो राज्यसभा स्टार्ट कर सकती है, आर्टिकल 312 के तहत एक रेजोल्यूशन पास कर सकती है और फाइनली लोकसभा जो है इसको पास करके एक अलग से नई सेवा जो है हम स्टार्ट कर सकते हैं। यूके में ऐसा होता है, यूके में एक क्लर्क जो होते हैं हाउस ऑफ कॉमन्स के, और जो हमारे यहाँ पर हम सेक्रेटेरिएट कहते हैं या फिर सेक्रेटरी जनरल कहते हैं, तो वहाँ पर clerk of house of Commons जो हैं तो वो हमेशा से इंडिपेंडेंट रहते हैं और उनको उसी सेवा में से जो लेजिस्लेटिव स्टाफ है उनका, उसमें से ही उनको प्रमोट किया जाता है और वो टॉप पोजीशन पर पहुंचते हैं। हमारे यहाँ पर ब्यूरोक्रेट्स को रखा जाता है। तो इस चीज़ में एक बदलाव की आवश्यकता है। I hope this topic is also clear to you. कल जो मैंने आपको प्रश्न पूछा था, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ने राइट आंसर दिया है। The answer is USA। और आज का प्रश्न यह है कि हम चीता जो हैं वो लेकर आने वाले हैं अफ्रीकन सवाना देशों में से, तो आने वाले 5 सालों में लगभग कितने ऐसे चीता है जिनको इंट्रोड्यूस किया जाएगा हमारे देश के जंगलों में? इसका आंसर क्या है बताइए, आंकड़ा क्या है बताइए in the comment section. And do check out my motivational podcast Curiously Forever. Please don't forget to subscribe to my YouTube channels. Please make sure कि आप इस लेक्चर को दूसरे लोगों के साथ शेयर ज़रूर करें। आप में से बहुत सारे लोगों ने काफ़ी अच्छी पॉजिटिव कमेंट्स लिखी हैं। कुछ ने कहा है कि ये सीरीज़ अपने आप में आउटस्टैंडिंग है, इसका कोई मैच नहीं है। Thank you very much for your appreciation. मुझे लगता है कि जितने भी जो टीचर्स सीरीज़ बनाते हैं इस प्रकार की, राइट, वो बहुत मेहनत करते हैं। ये बहुत मेहनत का काम है, ट्रस्ट मी। तो हर एक की अलग अलग चॉइस है, कुछ स्टूडेंट्स को उनकी सीरीज़ पसंद है, कुछ लोगों को ये सीरीज़ पसंद है, तो सभी के लिए यहाँ पर रूम है। ये एक ऐसा क्षेत्र है या फिर किसी भी क्षेत्र में ऐसा नहीं हो सकता कि आपकी मोनोपोली हो, और मैं ऐसा सपना भी नहीं देखता, राइट, वो ऐसा कुछ वो नहीं है, मीन्स ऐसा होना भी नहीं चाहिए। अगर मोनोपोली एक व्यक्ति की हो जाएगी तो फिर वो व्यक्ति का बिहेवियर भी चेंज हो जाएगा। तो it is better कि कंपटीशन रहे, it is better कि सारे नहीं लेकिन कुछ स्टूडेंट्स इस सीरीज़ को देखें, बाकी के स्टूडेंट्स जो हैं उनको जो भी सीरीज़ पसंद है वो देखें। लेकिन हाँ, ऐसे भी स्टूडेंट्स हैं जिनको इस सीरीज़ के बारे में पता नहीं है, उन्होंने कभी भी इस सीरीज़ को नहीं देखा है, तो ऐसे स्टूडेंट्स तक इस सीरीज़ को ले जाने का काम जो है वो आप ही कर सकते हैं।
और मैं आशा रखता हूं कि ये काम आप डेफिनेटली करेंगे। आज का वीडियो पसंद आया हो तो हिट the like button. इस सीरीज़ के प्रति आपका जो भी रिव्यू है मैं सुनना चाहूँगा, कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें। I will eagerly wait for your review. And that's everything from my side. I will see you soon with the financial news analysis. फिर एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक है, राइट, एक नई एग्ज़ाम होने वाली है हमारे देश में, उसके साथ जुड़ी हुई बात भी हम करने वाले हैं। सो स्टे क्यूरियस। जय हिंद।